हेलो बरीवन आज हम लोग देखेंगे दस्वी कख्षा के मैथमेटिस का ऐसा इंपोटेंड वीपी आई अबजेक्टिव पोस्टेंड जो कि आपके मैटिक बोर्ट पर इकशा के लिए काफी इंपोटेंट है अधिया भी दस्वी कख्षा के स्टेंट है और आप ही चाहते है मैटिक एक्षाम पेपर में 400 चीजादा नमबर लाना तो वीडियो को सुरूशिले करन तक जरूर देखेगा साथ ही वीडियो को लाइक ने के होंगे तो या जल्दी से वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल पे नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए ताकि ऐसे को मा बी को मा सी समातर स्रेड़ी में हैं तो बी का मान क्या होगा देखे बी का मान गयाद करने का आसान तरीका क्या है कि हम इसका सारवंतर गयाद करेंगे जिसका फरूला एटू माइनस एवन होता है और दूसरा सारवंतर गयाद करेंगे जिसका फरूला लगाएंगे एट इसके बाद में Čre A3, A3 के बादु में हम यह पे C लिखेंगे, केम की A3 कमाइं यहां पर C दीर रखा है, माईनस में हमें चाये A2 कमाइं, दोस्तों A2 कमाइं देखिएगा, तो B दे दीर रखा है, तो हम यहां पर B लिखने वाले हैं, उसके बाद में क्या करेंगे, कि देखिए यह B है तो हम यहां पे B लिखेंगे यह वाला माइनस B बराबर के दरा कर पलस B हो जाएगा यह माइनस जो आप A देख पा रहे हैं बराबर के दर जाकर यह पलस में A हो जाएगा और यहां पर जो C है इसे पलस C ही हम लोग लिख देंगे आप देखिए B में B को य क्पागफल में हो जाएगा तो इस परकास बी कमान ए पलस सी बटादू होगा दोस्तों ए पलस सी बटादो ऑप्शन बी में दिख रहा है अधा कुस्टन का सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा उसके बाद में आईए अगला स्वार कुस्टन नंबर 49 को देख लेती हैं दो उनों में जब 8 कमन मिरा है तो हम 8 कमन कर लेंगे जब 8 कमन कर लेंगे तो यह हो जाएगा C square A माइनस हो जाएगा 10 square A उसके बाद में आप सभी को बता दे यहां पर जवाब 8 देख पा रही है 8 को हम 8 लेकेंगे कोश हटेगा तो यहां पर गुना हो जाएगा अब 6 square theta minus 10 square theta कमन तो एक होता है यह एक फर्मूला है जब 8 में हम 1 सभी गुना करेंगे तो कितना होगा जी 8 होगा यानि कोशन का सही जवाब सेंसी हो जाएगा 8 इसकी बाद में आई एक लास्वाल कोशन नमर 40 को देख लेते हैं कोशन में 40 को और बढ़ते हैं कहता है यदि द्विघाद भुपद P x square plus 3 x plus P का एक सुन्यक मैनस 2 है तो दूस्ता सुन्यक P का मान ग्याद किजिए यानि x जहां जहां पर हमें दिख रहा है वहां पर मैनस 2 रखेंगे और इसे बना लेंगे इस परकार से हमारा P का मान आ ही जाएगा चलिए बना कर देख लेते हैं परदले दिया गया P x square तो हम लिखेंगे P गुने x का मान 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 सुन्यक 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 म चार पी में से पी को एड़ करेंगे तोर एस तो यह और यह चाएगा उसले जा कर चाल हो जाएगा यह जाएगा wil घृता इस परकास दूस्यास P का जो मान आ जाएगा वो 6 बटा 5 हो जाएगा और 6 बटा 5 अप्शन A में दिख रहा है अधा कुस्टन का सही जवा अप्शन A होगा 6 बटा 5 उसके बाद में अग्राइस साल कुस्टन में 41 को देख लेजिए कुस्टन में 41 क्या करता है जी कि यदि एक बिंदो P से ओ किंदरवाले किसे बृत पर PA और PB असपर साथ जगी के कोन पर जूके हो तो कोन A, O, B बराबर क्या हो जाएगा में टिक एक्जाम पेपर में ऐसे स्वाल हमेशा पूछे जाते हैं लेकिन काफी स्ट्रेंड ऐसे कोशन का इसतर बिनाने में नर्भस हो जाते हैं देखिए आशांशा टीक मैं आप सभी को बता दूँ कि जब यहाँ पे 60 डिग्री दिया गया है तो आप सभी को मालब होगा कि तिर्भूज के तीनों कोनों का एकफ़ल 106 00 shoes होता है हाना जी तो आपको यहां पर दिमाग प्रकाश्य लगाना होगा कि 60 डिग्री में हम कितना को इड़ करेंगे कि दोनों का मान हमारा 180 हो जाएगा तो 60 में यदि हम 120 को 142 करता है कि वन मैना कोट को स्कबूर 25 डिदी बटा 1 पलस कोंट इम स्कार 아침 लिव कामान क्या होता है तो हम यहां पर क्या करेंगे on поступ ioo- one म३इनकस कोंट कटी इमस्ट आथी कामान एख होता है तो हम यहां पर एक वाज़ सिक्राइब करेंगे उसकी बार्थ 1 plus quart square 25 तो quart में 45 थि कमान 1 होता है इसका हम कर देंगे square अब 1 minus 1 square तो 1 होता है फिर हम लिखेंगे एक plus 1 square एक होता है अब दखेंगे 1 में से 1 को घटा लिजिए गो तो आपको 0 बचेगा और 1 में 1 को आपकर जिएगा तो दो बचेगा जीरो में दो से भाग लगा देंगे तो जीरो ही होगा हरा जी तो यहां पे कोश्चन नमर 42 का जो राइट एसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा तो यह हो जाएगा अप्शन वी यानि जीरो वो इसके बाद में चलिए अगला स्वार कुस्मेश 43 को बढ़ते यहां पर कुस्मेश 43 को पुस्मेश 3 का एड़ाई टेस eसर अफशन सी हो जेना चाहिए दखिये क्या होगा कि 12, 5аш होता है 12,25 एड़ीश हो जाएगा तो यह आपका 60 हो जाएगा अब यहां पे क्या होगा कि जब हम निकालेंगे आज़ी connects करेंगे 12 के स्काय करेंगे तो 144 हो जाएगा 5 के स्काय करेंगे तो 25 जाएगा दोनों को जब एड करेंगे तो 179 और 179 का बर्मूल 13 होता है तो हम यहाँ पर असाइन तरीके से 13 लिख सकते हैं तो 60 बटा 13 कोश्चन का राइट टेशर अप्सन C में दिख रहा है अधा कोश्चन का सही जवाब अप्सन C होगा जी पुश्के बाद में एगडाय स्वार यहाँ पर कुस्मा 44 को देख रिश्य करता है कि कोश्च इंटू 90 डिग्री मैनस ठीटा बराबर क्या होता है तिरकुलमिती में यदि कोटी पुरक वाला फर्मूला याद किया होंगे तो आप सभी को मालम होगा कि वहाँ पर एक फर्मूला आता है कि साइन ठीटा क्या जी साइन ठीटा साइन इंटू 90 मैनस ठीटा बराबर होते हैं कोश ठीटा कि छो सेमी त्रीजा वाले ब्रीद के केंदर से आठ सेमी दूर इस्थित एक बिंदू से ब्रीद पर खीची गई अस्पास है कि लंबाई कितनी हो जाएगी दोखे करता है जिएखा कि छो सेमी मी को बींदों से जिसका नाम हम पी लिए दे दे हैं यहां प्लस नहीं मैनस करने वाले हैं और देखिए यहां zukरते हें आट इसकर चाहें जाता है gyven 36 को मायश करना होगा तो देखिए 14 भी से 6 हो जाएगा तो 8 चो चौदा ये 8 बच्चे का और यहाँ पे 2 हो जाएगा अब 28 करना खंड करना होगा 28 करना खंड कैसे करते हैं तो 2 दूनी 4 चार सते 28 हो जाता है डवल दू का एक दू रूट से बाहर निकालेंगे तो अभी भी रूट में हमारा 7 बज़ जाएगा तो इस परकार से दीगर प्रश्ण में यदि हम असपास देखा कि लंबाई क्या करेंगे तो कोश्चन का कूलेंसर 2 रूट अंडर 7 होगा आईए देख लिते हैं आप्सन के कोडिंग तो आप्सन में 2 रूट अंडर 7 अप्सन करते हैं सबसे पहले अप्सन में दिया गया कि साइन कॉस तीश्डवी का मान रूट अंडर 3 बटा दू होता है तो कभी भी कोश से तीश्डवी के बरावा रूट अंडर 2 नहीं होगा तो पहला अप्सन आपका गलत हो जाएगा अप्सन भी में दिया गया है कि साइन 45 ये Root Under Do होता है Sign 30 का मान 1 बटा 2 होता है जब सभी का मान सानी के According मान लिख लिजेगा तो Root Under Do किसके बराबर आएगा तो कौसिक 45 डी के क्यांकि कौसिक 45 और सिक 45 डी का जो मान होता है और Root Under Do के मान के बराबर होता है उसकी बाद में अब आईए हम लोग अगला स्वाल कोश्चन नमबर 47 को देखते हैं कोश्चन 47 भी करता है कि चीतर में HD समानतर कीवार है तो X कमान बताइए देखिए थेस्वर में करता है किसी तिर्भुज के एक भुजा के समानतर खेची है रेखा और ने दो भुजा को समान उन्तपात में भी भाजीट करता है तो यहाँ पी हम क्या करेंगे जैसे 4 दियागे तो 4 बटे X माइस 4 है तो X माइस 4 लिखेंगे बड़ावर में फिर से लिखेंगे 8 बटे यह 3 X माइनस 19 है 3 X माइस 19 लिखेगा और क्रॉस मलिप्लिकेशन कर दीजिए आका कोश्चन कैंसर तयार है आही हो जाएगा 3 में चाज़ना करेंगे तो यह 4्त यह बारा हो जाएगा हम यहां पर लिखेंगे बारा a Y xi और 19 च्वका यहां पर 76 हो जाइगा 8 में x से गुना करेंगे तो यह 8 x हो जाएगा और यहां पर 8 32 हो जाएगा अब दखी यहां पर क्या करेंगे कि 12 x plus 8 x इदर आ कर यह-8 x हो जाएगा यहां पर है 32 minus 72 जाकर यह हो जाएगा 12 x में से यदि हम 8 x को मानस करेंगे तो यह 4 x हो जाएगा अब देखिए माइनस 32 में से 76 को मानस करना है यानि माइनस 32 प्लस 76 जाएगा तो 6 में से 2 जाता है तो यह 4 बचता है 7 में से 3 जाता है तो यह 4 बचता है तो यह 4 x बराबर 44 आगा जी 4 x बराबर कितना है 44 आगा है तो 11, 14, 44 यानि 11 मरत्वे कर जाएगा इस परकाश एक उसमें 46 का सही जबाव अफसन भी होगा 11 है दोस्तों जैसा कि आप सभी मौले स्कीन पे आज के पहला स्वाल को से नमबर एक को देखवा रही हैं पहला स्वाल करता है किस दर्पन की फोकस दूरी रीनात्मक होता है उतल दर्पन की फोकस दूरी धनात्मक यानि पलस में होती है वहीं पे उतल दर्पन की फोकस दूरी रीनात्मक यानि माइनस में होती है उसके बाद में अगरा स्वाल को समद्दू करता है कि दर्पन की फोकस दूरी जिसे एफ द्वारा सूजित किया जाता है और वक्ता तिरिजा जिसे आर दोड़ा सुझित किया जाता है में क्या संबन है दोस्तो सबसे पहले एप का माण यानि फोकस दूरी पुछा गया है तो एप वराबर आर बाइ टू होता है और एप वराबर आर बाइ टू आपसन बी में दिया गया है अगला स्वाल कुशन नमबर 3 को देख लीचे है दोस्तों अगला स्वाल कुशन में 3 करता है कि द्रिष्टी के लिए असपष्ट द्रिष्टी की नियुंतन दूरी कितनी होती है आसान सौदों में कहे तो मनुष्य का जो आँख है वो कम से कम कितने दूरी पर बस्तों को साफ साफ देख सकता है यानि कम से कम किसी बस्तों को देखने की जो दूरी है वो कितनी होनी चाहिए तो कुशन का सहीज़वा 25 सेमी हो जाएगा यानि 25 सेंटीमीटर हो जाएगा उसके बाद में आईए अगला स्टाल कुसमेच चाहर को देखते है कहता स्वेत परकास का कौन सा रंग किसी प्रिज्म से गुजरने के पश्चाथ सब से कम जुगता है मैटिक एक्जाम पेपर के दिए कोशन मौस्टिमडेंट है देखें माल लेते हैं कि यह एक प्रिज्म है जब प्रिज्म से स्वेत परकास गुजरता है तो इस परकास साथ रंगों में बिभक्त हो जाता है इसी साथ रंगों में बिभक्त होने की घटना को परकास का प्रविछेपन या वर्ड विछेपन करते हैं जिसमें सबसे उपर का जो रंग होता है वो लाल होता है सबसे नीचे होता है बैगनी यहाँ पे कोशने पूछा गया है कि स्वेत परकास का कौन ऐसा रंग है जो प्रेजम से गुजरने के बाद सबसे कम जुगता है तो सबसे उपर होता है लाल रंग जो सबसे कम जुगता है और सबसे अधिक जुकता है बैग नी तो हमसे पुछा गया कम में तो कोशन का सही बाव लाल हो जाएगा जी और सबस्वाल करता है कि मानो आँख की रेटीना द्वरा बनाई गई छबी कैसी होती है असान सब्दों में कहे तो कोशन करता है कि मनुस्य के आँख के द्वरा रे और उत्तर लेश के दरा किसी बस्तों का परतवीम वास्तिक और उल्टा बनता है आईए अगला साल कुछ में छो को देखते हैं कोशन में छो करता है आकास का रंग नीला प्रतीध होता है जानि आकास का जो रंग है वो नीला दिखाई देता है इसका क्या कारण है देखिए अगला साल कुछ में साथ को देखते हैं किसी दरपन से बस्तू का परतवीम बड़ा बनता है वा कौने सा दरपन है जिसके दोरा किसी बस्तू का परतवीम बड़ा बन जाता है आप सभी को बता दे ओतल दरपन में किसी बस्तू का परतवीम बड़ा बनता है उतल दरपन में किसी बस्तु का परतीम छोटा बनता है समतल दर्पन में किसी बस्तु का परतीम समान बनता है हलाकि पुछा गया हुआ कौन ऐसा बस्त दर्पन है जिसमें किसी बस्तु का परतीम बस्तु से बड़ा बनता है कोशन का राइट टेसर अपसन भी हो जाएगा आतल दर्पन उसके बाद में अगला स्वाल करता है कि निमलिखित में से कौन सा ले जोसे निकड द्रिश्टी दोसको ठी करने के लिए उपियो किया जाता है आप सभी को रता ने उट्तल लेज्ट के दोरा जरा तो इसके बाद इसके बाद में करता है कि निमली खित में से कौन सा उकरन बिद्धुधरा की उपश्थिती को दर्साता है यानि इसमें से कौन ऐसा option है जो बीद्दू तरह की उपस्थीति को दरसाता है या बताता है कि light है या नहीं है current है या नहीं है देखे जनरेटर तो हमें बता नहीं सकता है भोल्ट मीटर से बोल्ट मीटर से जारा भी वांतर मापा जाता है तो भी नहीं बताएगा मोटर भी हमें नहीं बता सकता है कि light है या नहीं है गैलेवेनों जो मीटर होता है जिसे इस्टेपलाइजर कहा जाता है इसी के दरह हमें ये पता जलता है कि बीद्दू दाय की उपस्थीती है या न उपस्थीती है एलाज स्वाल करता है कि दाये हाथ के अंगूठे के नियम को किसने परती पादित किया था यानि दाये हाथ अंगूठा का जो नियम है वो किसके दुरा दिया गया था रखिए फ्लेमिंग का बाम हस्थ नियम है लेकि मैक्स्वेल का दक्सिन हस्थ नियम है तो दाये हाथ के अप्सेन डी हो जाएगा अलाज्स स्वाल करता है विभांतर का एसा assumed Maadron क्या होता है दोस्ता सभी को बता दें कि यानी जाता है और इसकetsn तो काता है कि विभुवांतर कैसे मात्रा क्या होगा जी तो अपसन ए होगा यानी वोल्ट होगा अईलाई स्वाल कुछना बारा करता है निमली खित में से की से सन्योजन द्वरा परतिरोध का मान बढ़ता है कौन ऐसा सन्योजन है जिसके माद्यम से परतिरोत का जो मान होता है करेंट का जो मान होने लगता है उबढ़ने लगता है कुशन का सहीज बाउपसन ये हुशायका स्रेनी करम के द्वरा परतिरोत का मान बढ़ता है समनांतर करम के द्वरा परतिरोत का मान जो है वो घड़ता ह एड़ा स्वाल करता है चुम्बा की बल रेखा की प्रकृति कैसी होती है दुस्तार सभी को बता दें चुम्बा की बल रेखा की जो प्रकृति होती है वो काल प्रिंग अर्थात माइनस में होती है कुशन का सही जबा उपसन यह होगा उसके बाद में आइए अगला स्वाल कोश्माइश 14 को देख लेते हैं एक कीलो वार्ट घंटा किसके बराबर होता है मेटीक एक्जाम पेपर में ये स्वाल अल्रेडी पूछे जा चुके है देखे कहता कि एक के डबलू एच भी आता है कि 1 kwh की इसके बरावर है तक k का मतलब kilo w का मतलब watt h का मतलब हावाल एनी घंटा होता है तो एक kilo watt घंटा बरावर तिन दस अमलों छोगने दस अपाउं और छोग जूल के बरावर होता है question का सही जवाब यहाँ पे option C होगा जी शरी अगला साल कुस्मा पंदला को देखते हैं नवी कर्णिये उर्जा का स्रोत क्या है हमें नवी कर्णिये उर्जा का स्रोत बताना होगा यानि वैसे उर्जा जिसे हम पुना प्राप्त कर सकते हैं उसे नवी कर्णिये उर्जा करते हैं जिसे सौर उर्जा हो गया, ज्वारिय उर्जा हो गया, पौन उर्जा हो गया, इस सब के सब होते हैं नवी कर्णिये उर्जा के स्रोत, यहां ते कोईले से प्रात उर्जा अप्सिन में दिया गया है, तो यह नवी कर्णिये नहीं बलगी और नवी कर्णिये उर्जा के स्रोत है क्यांकि कोईला एक नवी करने संसादन होता है एला स्वाल करता है कि कौन सा लेंस से अवसारी लेंस भी कहलाता है दोस्तों याद रखिएगा ओतल लेंस को अवसारी लेंस करते हैं उत्तल लेंस को अभी सारी लेंस करते हैं लेकिन यहीं पेछ यह होता है ओतल लेंस को अव अवतल लेंस को तो हम अवसारी लेंस करते हैं लेकिन अवतल दर्पन को अवसारी दर्पन नहीं बलकि अभी सारी दर्पन करते हैं उतल लेंस को अभी सारी लेंस नहीं बलकि अभी सारी लेंस करते हैं एले स्वाल 17 नमर कोशन कहता है परकाश का प्राथमिक वर्ण कौन सा है देखिए वर्ण के तीन परकार होते हैं ठीक है जी वर्ण के तीन परकार होते हैं पहला है बताया गया कि प्राथमिक वर्ण जो किसी भी वर्ण के सहता से नहीं बनता है उसे प्राथमिक वर्ण कहते है दूतियक वर्ण क्या होता है कि जब दू कलर को एक साथ मिला जाता जैसे मैजेंटा हो गया स्यान हो गया गोल्डन कलर हो गया ये सर के सब दूतियक वर्ण होता है और जो सभी रंगों के मिलाने से जो रंग बनता है जैसे स्वेथ हो गया ये से हम लोग संपूर अगवर्ण क प्रियुक्त में से सभी। उसकी बाद में कुष्मा ठाड़ा करता है निमलिखित में से कौन नेतर का रंगीन भाग होता हे मनुस्र के आंक का कौन सा रंगीन भाग होता है तो उसे हम लोग आईरिस करते हैं कुष्मा का सही जबाब अब सेंटी होगा जी आईरिस वो इसके बाद में कहता है कि एक HP एक HP बरावर क्या होता है देखिए एक HP बरावर जो होता है न जी वो 746 वाट होता है हलाकि मैटिक एक्जाम पेपर में इस स्वाल कभी नहीं पुछा गिया था लेकिन बिहार बोट जब अपना official model paper को जारी किया तो उसमें यह question शामिल था इसलिए आपके exam paper के द्रिश्टी कोंसे यह question important है एलाव स्वार करता है कि विसालक सीशा जिसे magnifying glass कहा जाता है इसमें किस lens का प्रयोग किया जाता है जोस्ताब सभी को अदा दे विसालक जब सीशा का नाम आ गया है तो विसालक यानि विसाल जो द्रिश्टी च्छत होता है वो किसका होता है तो उत्रलेंस का होता है इसलिए magnifying glass जो होता है वो उत्रलेंस का ही होता है वो इसके बार में करता है कि जब किसी चालक तार से बिधूत धारा परवाइद की जाती है तो गती सील का उनको क्या करते है मेटी के एक्साम पेपर में ये स्वाल बहुत ही जड़ा बार पुछा गया है पहला से नमें है परमानू, आयन, प्रोटान और डी में डिया गए इलेक्टरान आपको क्या से जवाब लिगता है कमेंट सेक्षन में चले जाएए और आपने नाम के द्वारा इस एंसर को लिखे चले आएए आगे आने वाली वीडियो सेज में कोष्में एकर्ष का आपके दोरह बताएगे तमाम 6.16 का नाम अगले वीडियो में बताये जाएगा जिसका एंसर सबसे पहले आएगा तो आज कि इस वीडियो में इतना ही हलाकि हम आप सभी को बताये थे कि इसमें हम लोग और सी objective question का solution करेंगे लेकिन वीडियो लोग ना हो आप लोग का ज़्यादा टाइम खर्च ना हो इसलिए इस वीडियो को तीन पार्ट में बाढ़ दिया गया है पहले पार्ट में हम लोगों ने 20 objective question देखा दूसरे में देखेंगे 30 तर 30 20 50 जाएगा और 30 बारे में 30 देख ले देखेंगे तो हम जाल भी लेंगे अगले वीडियो में नए बीडियो अब्जेक्टी था सब्वेटी कोशन के साथ तब तक के लिए आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद चलिए पहला कुशन कर देख लेती हैं पहला स्वाल में पूशा गया ठी को दो कि हाँ याद से उसली का राइट्टे सर अप सन्वें पूश जा गया था कि वर्साय की संधी कब हुए थी जो सो Canonिस में हुईती इसलिए कोश्छन का राइटेसर अफसन अपसं भी होगा उसके बाद में अगला सवाल क्षाती ने पुछा गया था कि 20 मार्ग क्या था जो यार रिखेगा बिस मार्ग एक कूट ने तीग था कोश्चन का सही जबाब अपसंटी था पूर्ट नितिंग्यों उसके बाद में अगला साल है पुशा गया था कि नेपोलियन सनहिता किस बस लागू की गई थी दोस्तो आप सभी गता दें कि नेपोलियन सनहिता जो है उस सन 884 में नेपोलियन बुनापाट के दोरा लागू की गई थी वो इसके बाद में एगलाइस साल करता है कि इटली में राष्टबाद का जिनम दाता की से माना जाता है दोस्तों आप सभी को उता दें कि इटली के एकड़ में जो महत्पुन हुमिका है और नेपॉलियन बुना पार्ट का है यही कारण है कि इतली में रैश्टबाद के जनम दाता नेपोलियन को माना जाता है पुश्की भाद में एलाइस सालिh पुच्छा गया था कि चेका का गठन की सनें किया था जोस्तों आफ सेबी को बता दें कि चेका का गठन लेलिन के द्वरा किया था कुश्टन का सही जवाब अफसन भी होगा ले डिन ऐलाइस साल है पुछा गया था कि दास के अपिरल की रचना किस ने किया था दोस्तों आप सभी को दा दें सन 867 टिसी में काल मार्च के दोरा दास के अपिरल ना मत पुछता की रचना की गई थी तो कुश्टन में साथ का डाइटेंस रफसाने होगा काल मार्च पुश्के बाद में अगलाइस साल है ले डिन की मिर्टू कब हुई थी दोस्तों याद रखी का ले डिन की मुर्टी सन 1903 सिसी में हो गई थी और ले लिन की दोरा नई राथिक नीती सन 1903 सिसी में अपनाई गई थी पुश्के बाद में अगलाइस स्वाल करता है अंतराष्टी मजदूर दिवस का मनाया जाता है याद रखेगा अंतराष्टी मजदूर दिवस प्रत्रेक एक माई को मनाया जाता है उसके बाद में अगलाइस स्वाल स्वियत संग का बिगटन कौब वह था दुस्तों स्वियत संग का बिगटन सन 1991 सी में हो गया था उसके बाद में अगलाइस स्वाल कुसमें 11 करता है निमलिकित में से कौन समाजिक भी भाजन का धार नहीं है लेकिं समाजिक भी भायन का धार धर्म भी है, धर्म के दोरा भी समाग का बटवारा कर दिया जाता है, भासा भी है और जाती भी है, लेकिन मनावता का धार पर धर्म का भी भायन नहीं किया जा सकता है, राइट डेसर रपसन सी था, उसके बाद में सुलावी लोकसभा में महि सब्सक्राइब कर परतिनदी के रूप में चुनी गई थी तेहारा कि एक सट कोई भी अप्शन में नहीं रिया गया है हलाकि सब्सक्राइब होगा राष्टी महिला आयोग अधिनियम का बना था और यहां पर देखिए गाना तो चार उप्शन गलत है इसी कोशन को उन्चाश नमर कोशन में देखेंगे तो वहां पर अप्शन सही दिया गया है क्योंकि राष्टी महिला आयोग जो बना था सबसे पहले कोई भी अप्शन नहीं दिया गया है इस चार उप्शन गलत है कुछ की बात में संग सरकार का उधरान क्या है तो यह अमेरिका है कोशन का राइट अप्शन ही होगा इस चार पंदरा को देखली से इंगल्याइन महिलाओंको बेह्शक मत अदीकार कौप्राद था दूस्तों राइट दिस्रप्शन संदी था इंगल्याइन महिलाओंको को बेह्शक मत अदिकार सन 1928 सेशी में परब्त हुआ एलाइस स्वाल काफी ही, स्विपल बुशा गया था कि भात में कितने राज है, आप सभी को ता दे, कि भात में 29 राज है, कुष्ण का राइट डिस्रप्सन सी हो जाएगा कुष्ण के बाद में 25 राज काल कितने वर्सों का होता है, तो आप सभी को ता दे, कि ग्राम 25 राज काल केवल 5 वर्स का होता है, ग्राम कछारी का परधान कौन होता है, बहुत सरे स्ट्रेंट तो इसका एंसर मुख्या मारे होंगे, लेकिन आप सभी को ता दे, कि ग्राम कछा का पर्धान सरफंच होता है कुछन का राइट टेसर अप्षन टीफ हो जाएगा पुछकी बाद में इलाज साले पुछा गया था निम्लिकित में से कौन सा कियंद सासीद पर देश है आप सबी को हम बताया तो पीछले वीडियो लेक्षर में कि पूरे भारते के साथ देश है जहां मिश्री तर्थ वे उस्ता विध्यमान है तो कुछन का राइट इस तर अपसंच हो जाएगा उसकी बाद में निम्लिकित में से कौन पीछरा राज है आप सबी को ता देए बहुत ही अफसोर के साथ करना पड़ता है कि बिहार राज को ही पीछरा राज कहा जाता है इ इस तरह उसकी बाद में अगला स्वार कुछन तेज को देख रीचे कि भाथ में निती आयो की असापना कभी गई थी आप सभी को ता दें कि भाथ में निती आयो की असापना सन 2014 में नरेंदर मोदी के दुरा की गई थी कोशन का सहीं बावशन भी हुचाएगा 2015 में उसकी करता है कि इतने प्रतीषप लोग करीशी पर निर भर हैं आप सभी अधर ने बवदार में लगभर इसलिए इसका सहीज बावसनष्टी होगा 85 प्रतिशत को जिजिए का पूची का पूची का होता है तो लाभने तो नहीं इसका बेतनिया व्याज होगा कमेंट स्क्शन मी बहुत जरूर बताईएगा पुछा गया तक बिहार के की जिले का प्रतिब्यक्तियाय सर्वाधिक है तो आप से भी कोता देए कि बिहार में जो प्रतिब्यक्तियाय जो अधिक है वो पटना जिला गये है भारत में पुछा जाएगा राज में पुछा जाएगा तो गवा हो जाएगा बिहार के जिला में म्रीदा पाई जाती है दुस्तो आप सबी कहता दें कि भाओं में तुरे 5 परकार के म्रीदा यानी मीटी पाई जाती है हलांकि 5 अभसन में दिया ही नहीं नहीं गया है उसकी depends करता है कि आध्रूनिक सबता का रेड किसी माना तो याद रखेगा भारतिय जलनेती जो है भारत में 22 मीचनी में लागू की गई थी बहुत सरे स्ट्रेंट करते हैं तो आप इसका इसे देख लीचेगा ताप वीदूद केंद्र कहां है तो दिसके बराउनी समझती पूर कटिहार और गया में तो होगा नहीं सहीजवा परमानु बीदुद्द्गरी तारापूर में इस राज में बन का सरवाथिक विष्थार है तो आप सबीकों बताये थे कि मध्ध परदेश एंपी के साराज है जो भात में सबसे बड़ा वन उत्पादक राज मना जाता है यहीं पें सबसे ज़्यादा घाना जंकल है अबराप कितने किस्म में पाई जाती है तो आप से भी फोता दे है की अबराप की जो किस्म होती है वो दो होती है अलागि दो अप्संड में दिया ही नहीं है लेकिन अवरा का किस्म की बात परेंगे ये दो किस्म की होती है अल followug के उत्पादन में बिशमे भाद का कौन सा स्थान है द csak या तक जि कैब मेंगा बिशमें पहला स्थान है कुछिन का सेज़ बाव उसन यह हो जाएगा जी उसकी बाद ही पूछा गया था निमलीकित में से कौन सा प्रकृति का अबदा नहीं है आप से भी कहम बतायत है कि वैसी आपदा जो प्रकृति कारणों से घटित होती है उसे प्रकृति का अबदा करते हैं जिससे भुकंब ज बताय सुनामी करते हैं कि यूड़ोप का मरीजी कि से कहा चाता है वो तुर्की देश को कहा जाता है उसकी इस्वावेशन ती本सा है उपार किसे माना जाता है ती हो जाएगा उसकी बाद में अगरा स्वाल है यंग इटली का साथा की से माना जाता है आप से भी को मालू होगा कि सन 831 की बात है जब मेजनी के दोरा यंग इटली नामक कूरी बेशनी के वाद करास्टी काउन है है बिहार में सबसे पहला पर उकम अ Кई Иפ सन 34Cu में आय'tा जिस पें जमीन पढ़ गई दरालय पढ़ गई थी और काफी ज्यादा मातरा में बालू जमीन प्या गएथे अलस्ता बर्राइस सऩाल यहांऑ फिर से कोसिं रीपिट्ट किया गया है कि राश्टि महीला आयोग अदिनियम किस बश्ट बना था है आपसे भी बता दें कि भारती राश्टी इस ओर आयोगादिनियम सन पराफल सांगेरम सांगे अदि किभारति राभर को हुआ था इस वीडियो में आप सभी को जितने भी एक सिरी कर 50 के ऑब्जेक्टिव को सलुशन किये थे इसमें जितना भी आप सभी का शही होगा कमेंट सेक्षन में जाकर आप अपना उत्तर जरूर लिखेगा इस वीडियो में हम आप सभी को एक से लेकर पचास तक के समाजिक विग्यान फर्स टर्विनल एक्जामिनेशन में कुछे के तमाम कुछनों का इसर के लिए हैं आगे आने वाली वीडियो लेक्षन में हम लोग हिंदी का सेंस्कीट का उर्दू हिंदी और इसके साथ मैत और साइंस का जो पेपर बाकी है सभी का एक्जाम से पहले उसका एसर की देखना चाहते हैं तो या जल्दी से चानल को सबस्क्राइब कर लिए से ज्यादा स्टुडेंट में वीडियो को शेर कर लिए ताकि वे लोग भी एक्जाम से पहले कोशन का लाव उठा पाएं हम जल्द लेंगे अगले वीडियो में नए वीडियो दस्रीक अच्छा क्या इंपोटेंट कोशन के साथ तब तक लिए आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद